akbari lota. एक शहर में सलीम नामक एक गरीब युवक था। उसका बाप बचपन में ही गुजर गया था, इसलिए उसकी माँ ने ही पाल पोस कर उसे बड़ा किया। बड़ा होने पर सलीम एक दुकानदार के यहाँ नौकरी में लग गया। उसकी माँ ने ज़हीदा नामक एक युवती से उसके साथ शादी की। सलीम को अपने मालिक से जो तनख्वाह मिलती थी वह उसके खानदान के खाने कपड़े के लिए खर्च हो जाती थी। लेकिन उसकी बीवी ज़हीदा को चमकीली कपड़े और मोती जड़े गहनों का शौक था। उसे अपने शौहर की कमाई से जानकारी थी, फिर भी वह अपने मन पर काबू नहीं कर पाती थी। उसे अपने कमज़ोरी पर स्वयं दुख था, फिर भी वह चमकीली कपड़ों तथा मोती जड़े गहनों ला देने के लिए उस पर जोर दबाव डालती थी। एक दिन सलीम नमाज के बाद छत पर बैठकर एक पुराने बड़े लोटे से दूध पी रहा था। उस वक्त वह यही सोच रहा था कि उसकी बीवी की इच्छा पूरी करने के लिए पैसे कहाँ से लावे। उसी वक्त उसके हाथ का लोटा फिसलकर नीचे गिर पड़ा। सलीम के घर के नीचे एक दुकान थी। उस दुकान के आगे एक गोरे साहब खड़े हो दुकानदार से बात कर रहा था। सलीम के हाथ से फिसला हुआ लोटा ठीक उस गोरे साहब की टोपी पर गिर पड़ा। टोपी पर गिरने की वजह से उसे कोई बड़ी चोट न लगी, मगर उसे बड़ा गुस्सा आया। गोरे साहब की ओर से दुकानदार सलीम को गालियां देने लगा। फिर क्या था, दुकान के सामने छोटी सी भीड़ जमा हो गई। उनमें से एक बूढ़े मुसलमान ने लोटे को उलट पलट कर देखा और अचरज में आकर कहा, अरे यह तो बादशाह अकबर का लोटा है, मैं इसको पाँच सौ रुपयों में खरीद लूँगा। उस वक्त गोरे साहब अपने गुस्से को भूल बैठा और उसने छः सौ रुपये की बोली लगाई। इसके बाद मुसलमान साहब तथा गोरे साहब ने होड़ लगाकर लोटे का दाम बढ़ाया। आखिर गोरे साहब ने उस लोटे को साढ़े सात सौ रुपयों में खरीदा। सलीम के दादे का दोस्त का एक बूढ़ा मुसलमान यह तमाशा देख रहा था। उसने वहाँ के लोगों को बताया कि सलीम का खानदान उस वक्त ज़रूर गरीब हो गया है, मगर एक ज़माने में मुग़ल बादशाहों के साथ नज़दीक का रिश्ता रखता था। उसके घर में इस वक्त जो हांडा है वह खुद बादशाह जहांगीर का है। गोरे साहब के मन में बादशाह जहांगीर का हांडा खरीदने की इच्छा पैदा हुई। उसे प्राचीन इतिहास से संबंधित मशहूर चीज़ों का संग्रह करने का शौक था।
सलीम ने गोरे साहब को अपना हांडा दो हज़ार रुपयों में बेच दिया। गोरे साहब यह सोचकर बड़ा खुश हुआ कि उसने अत्यंत इतिहास प्रसिद्ध मूल्यवान चीज़ों को सस्ते में ही खरीद लिया है। इससे सलीम के सामने रुपयों की जो समस्या थी वह भी हल हो गई। सलीम ने अपनी बीवी को समझाया कि उन रुपयों को कपड़ों या गहनों के पीछे खर्च करने के बदले उस पूंजी से व्यापार करना कहीं अच्छा है। ज़हीदा को भी यह सलाह अच्छी लगी। सलीम ने अपनी नौकरी छोड़ दी। निजी व्यापार शुरू करके जल्दी ही शहर में सबसे बड़ा व्यापारी बना। थोड़े ही समय में ज़हीदा को चमकीले कपड़े और मोतियों के गहने भी मिल गए।